आज हम बनाने वाले हैं milk fruit cake जो की काफी ठंडा ठंडा सा और ice cream के जैसा लगता है तो बहुत ही दिखने में सुन्दर होता है ये cake और खाने में बहुत ही delicious और पकाने में तो super easy तो बस उसके लिए सबसे पहले हमको चाहिए है fruits तो जो भी आपके मन पसंदीदा fruits हैं वो market से ले कर लेना है normal जैसा काटते हैं और कुछ हमको गोल गोल काटना है तो उपर सजाने वाले और जो अंदर हम डालेंगे वह होंगे normal slice जो pieces हम काट रहे हैं तो देखे हैं इस तरीके से गोल गोल काट लेना है मैंने orange लिया है mango लिया है की लिया है आलू यह देखिया मैंने सब THIS काटके रख लिया है आलू बुखारे को भी आपके मिलने 2 गुलगए काटा गोल गोल लग काटा है और पुल मız जितने भी फुल इजके सके टें ना पेश्तन तयार है इक बाद बाद एक बड़ीया सब stem किने happens तो अगर आप जिसमें केक बनाते हैं वही वाला टिन ले लेते हैं तो जाधा अच्छा है उसी शेप का आपका केक बनेगा तो मैंने राउंड शेप लिया है और जो यह मैंगो है उसको मैंने एक जो कटर आता है नॉर्मल कुकी कटर जिसको बोलते हैं उससे मैंने इसको काट गोल शेप का तो यह लगी नीरा है कि मैंगो है हरको पूछ रहा था मुझसे यह क्या है तो यह मैंगो है जिसको मैं इस तरीके से पतला कर लिया उसके बाद और मैंगो की और लंबी वाली स्लाइस भी काटी तो सारा कुछ मेरा प्रेपेडरेशन हो चुका है अब मैं एक pot लेने वाली हूँ जिसमें मैं अपना cake बनाने वाली हूँ तो देखें इस तरीके से पहले उसको गीला कर ले पहले pot को मैंने गीला किया है उसके बाद उसमें बहुत आसानी से fruits ऐसे चिपक जाते है तो आप भी चिपका ले सारे fruits बड़े सुन्दर तरीके से जैसे आपको पसंद है आप जमा ले यह जो बीचे मैंने संत्रा रखा है न वो सबसे सुन्दर दिखता है तो यह जरूर रखें उसके अगल बगल आपको जैसे अरेंज करना है जो fruits हैं उसे साब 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 आप अरेंज कर ले कुछ भी गरम नहीं है गरम में डालेंगे तो लंस बन जाएंगे गुटलिया बन जाएंगी उसके बाद मैंने समें कंडनेंस मिल्क डाला है यह है कंडनेंस मिल्क इसकी जगह आप चाहें तो शक्कर और वनीला फ्लेवर भी डाल सकते हैं यह अगर आपको कुछ कलर्स पसंद है तो आप कलर भी डाल सकते हैं आपर को इशू नहीं है मैंने वाइट ही रखा है क्योंकि फ्रूट के साथ वाइट बहुत अच्छा कंट जाएगा उसके बाद बस हलका सजब यह थंडा हो यहने इसका दुआ निकलना बंध हो तो हम इसमें जो पॉट हमने थंडा करके रखा था इस पॉट को भी अमको फ्रिज में रखना है तो जब यह पॉट को निकालेंगे और इसमें सारा हमने जो भी मिक्शर बनाया है वो बढ़िया से अड़ कर लेंगे पूरा अच्छे से फिल कर लें अराम से इसको ले जाए और फ्रिज में दो घंटे के लिए उसके बाद यह बन के तैयार हो जाएगा अराम से इसको फिलिप करें कुछ बरतन में और धीरे से इसको पैट करें साइट से स्की स्लाइस निकाल देखें इस तरीके से यह बहुत अच्छे से बाहर आ जाएगा और देख सकते हैं आप कितना सुंदर दिख रहा है हमारा केक जो कि एकदम चेल्ड है आइसक्रीम के जैसा लगता है और इतना टेस्टी होता है इतना जूसी होता है कि सारी मिठाईया फेलेंस के आगे तो यह ऐसा केक आप जरूर बना के देखें अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप जाना चाहते हैं कि अगर अगर क्या होता है या अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है आपको तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं मैं आपकी ह आप जरूर करूंगी और अगर अगर की जगा आप चाइना ग्रास यूज करना चाहते हैं तो उससे भी यह प्रेसिपी बन सकती है लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू फर वाचिंग